Hello guys and welcome to my YouTube channel Facebook Guru. दोस्तों, अगर आप भी अपने एप्लीकेशन BGMI को ओपन करते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है, connection to server load या जो है please check your internet connection before trying again. तो ऐसा इंटरफेस आपकी स्क्रीन पे देखने को मिलता है जिससे आप लोग इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो इस प्रॉब्लम को आप लोग 100% फिक्स कर सकते हैं। जो मैं आप लोगों को तरीका बताने वाला हूँ इसको आप लोगों को फॉलो करना होगा। दोस्तों, आप लोग वीडियोज़ पे यानी यूट्यूब पे काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ देखे होंगे, आपको काफ़ी ट्रिक बताई गई होंगी लेकिन वर्क नहीं कर रहे होंगे। लेकिन एक बार हमारे वीडियोज़ को देखिए और जो मैं ट्रिक बता रहा हूँ एक बार अप्लाई करिए, 100% वर्किंग ट्रिक है दोस्तों। मैं इसको ट्राई खुद किया हूँ। यहाँ पे सबसे पहले सेटिंग को ओपन करेंगे, नेटवर्क एंड इंटरनेट पे आएंगे और यहाँ पे SIM card and mobile network का ऑप्शन है, इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे दोस्तों जो सब लोग बता रहे हैं मैं वही नहीं बता रहा हूँ, आप लोग पहले वीडियो के एंड तक आइए। यहाँ पे देखिए सिम का ऑप्शन मिलेगा, सिम के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पे सबसे नीचे आना है, एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन मिलेगा। आप अपने सेटिंग में सर्च भी कर सकते हो अगर ये ऑप्शन नहीं शो होता है। एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन शो होगा, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ देख लीजिए आप लोगों को कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा। आपको राइट साइड ऊपर की तरफ थ्री डॉट मिलता है, इस पर क्लिक करके मोर ऑप्शन मिलेगा, यानी जो थ्री डॉट पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे रीसेट टू डिफ़ॉल्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। काफ़ी लोगों के फ़ोन में नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलेगा, काफ़ी लोगों के फ़ोन में राइट साइड ऊपर की तरफ मिलेगा। तो कहीं भी इसको क्लिक करके आप इसको रीसेट टू डिफ़ॉल्ट कर दीजिए ताकि इसमें कोई भी प्रॉब्लम ना रहे। इसके बाद आप लोगों को बैक आ जाना अपने सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे दोस्तों एक और काम करना है, आपको नीचे आना है, ऐप का ऑप्शन शो होगा या ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन शो होगा जहाँ पे सारे एप्लीकेशन शो होते हैं। इस पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे सी आल 93 ऐप्स हैं, तो इस पर हम क्लिक कर देंगे, सारे एप्लीकेशन आपके फ़ोन में शो होने लगेंगे। अब यहाँ पे आप लोग देख लीजिएगा BGMI का एप्लीकेशन कहाँ पे है, उस पर आप लोग क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे चेक कर लीजिएगा जहाँ भी रहे दोस्तों, तो यहाँ पे काफ़ी टाइम लगेगा सर्च करने में। यहाँ पे हम किसी भी एप्लीकेशन पे क्लिक करके दिखा दे रहे हैं। यहाँ पे सेम चीज़ आपको करना होगा, जब आप BGMI application पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे एक ऑप्शन शो होगा मोबाइल डाटा एंड वाईफाई का, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। या आप अपने होम स्क्रीन पे BGMI application पे लॉन्ग प्रेस करके ऐप इन्फो पर क्लिक करके भी यहाँ पे आ सकते हो। जब आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे देखते हैं बैकग्राउंड डाटा का ऑप्शन शो होता है। अगर बैकग्राउंड डाटा आपके फ़ोन में ऑन नहीं है तो इसको ऑन कर दीजिए और यहाँ पे अनरिस्ट्रिक्टेड डाटा यूजेज है, इसको भी आप लोग ऑन कर दीजिएगा। इसके बाद दोस्तों आपकी प्रॉब्लम जो है 100% फिक्स हो जाएगी, 100% गारंटी भी है दोस्तों। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। हाँ, और लास्ट काम ये दोस्तों है, आपको अपने फ़ोन को एक बार जो है स्विच ऑफ करके ओपन कर लेना है, यानी रिस्टार्ट कर देना है, ताकि कोई भी प्रॉब्लम कोई भी शंका ना रहे।